संस्कृत वाले मुस्लिम प्रोफेसर को निकाला नौकरी से आया परेश रावल का बड़ा बयान रंड्रेश की अवाज नियूज बनारस हिंदू विश्व विध्याले बी एच्यू में मुस्लिम प्रोफेसर द्वारा संस्कृत पढ़ाई जाने के विरोध का मामला बड़ा रूल ले चुका है ऐसे में एक्टर और बी जेपी के पूर्व सांसद परेश रावल ने अपनी राय पेश की है उन्होंने कहा कि इस तर्क से तो मुहम्मद रफी को भजन ही नहीं गाने चाहिए थे अपने ट्वीट में परेश रावल ने लिखा मैं प्रोफेसर फिरोज खान की नियुक्ती को लेकर हो रहे विरोध से स्तब्धुम भाशा का धर्म से क्या लेना देना है यह तो विडम बना ही है कि प्रोफेसर फिरोज खान ने अपनी मास्टर और पीएच्टी संस्कृत में की है भगवान के लिए यह मूर्खता बंद की जानी चाहिए परेश रावल ने भी एच्छी चातरों के इस प्रदर्शन को लेकर एक अन्य ट्वीट में लिखा इस लॉजिक के मुताबिक मुहम्मद रफी को भजन नहीं गाने चाहिए और नौशाद साबह को इन्हें कमपोज नहीं करना चाहिए बता दे की साथ नवंबर से से चातर संस्कृत विद्या धर्म विज्यान संकाय के साहित्य विभाग में सहायक प्रोफेसर पदबर डौफिरोज खान की नियुक्ती के खिलाफ धरने पर बैठे है चातर बुद्वार को यानी की 14 दिन भी धरने पर रहे इन सब के बीच बीच बीएच यू इतिहास विभाग के प्रोफेसर एंपी अहिर्वार ने अपनी फेस्बुक वाल पर लिखा है कि बीएच यू को बनाने और आर्थिक सहयोग करने वालों में मुसलिम भी पीछे नह चैनल की डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पे जाकर हमें स्पोर्ट करें